हेलो डियर, तो आप लोग को स्वागत करता हूँ। बहुत ही शानदार एक और प्रश्न लेकर आ चुके हैं जो कि up state medical faculty की तरफ से एग्जाम जो हो रहा है जीएनएम के लिए, उसका फर्स्ट ईयर का पेपर आपके सामने हम लेकर आ चुके हैं। ओके, तो देख सकते हैं UP state medical faculty Lucknow examination नवंबर 2023 फर्स्ट ईयर 2022 से 2023 के लिए यह पेपर शुरू है यूपी में। तो एक प्रश्न एनाटॉमी फिजियोलॉजी का डिस्कस कर चुके हैं, समझ गए। बहुत लोगों ने बताया कि बहुत अच्छा पेपर गया है और सेकेंड पेपर बहुत लोग हमारे पास देरी से पहुंचा पाए, जिसके वजह से आपका वो पेपर नहीं आ पाया। कोई नहीं, हम उसको भी सोल्यूशन कर लेंगे। आज हम लोग तीसरा सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का पेपर को सोल्यूशन करेंगे, देखेंगे कि ऑब्जेक्टिव्स किस किस प्रकार का, सब्जेक्टिव कैसे कैसे पूछे गए हैं। ओके, चलिए हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं। आपके सामने में है कुल 75 मार्क्स का एग्जाम होते हैं, आप लोग को पता है। चलिए हम लोग एक एक करके देखते हैं आगे। ओके, देखिए पहला प्रश्न है, एक नंबर का ऑब्जेक्टिव प्रश्न है आपके सामने। कहता है कि सांस लेने में कठिनाई के लिए उपयोग किए जाने वाला शब्द, मतलब सांस लेने में अगर किसी को कठिनाई होता हो तो मेडिकल भाषा में कौन से शब्द का उपयोग करते हैं? डिस्पेप्सिया, डिस्फेजिया, डिस्पोनिया और डिस्मेनोरिया। तो डिस्फेजिया निगलने में कठिनाई और डिस्पोनिया यही श्वसन में कष्ट होता है, समझ गए, सांस लेने में कष्ट। उसके बाद है यहाँ पे देखिएगा मूत्र की अनुपस्थिति को क्या कहा जाता है। तो मूत्र के अनुपस्थिति को क्या कहा जाता है आप लोगों को पता है। यहाँ पे अनुपस्थित पूछ रहा है, कम नहीं पूछ रहा है। अगर कम पूछता तो ओलिगुरिया होता, समझ गए। अनुपस्थित है तो एनुरिया होगा, इस बात को समझिएगा। और पायूरिया का मतलब क्या है कि मूत्र में पस का होना पायूरिया कहलाता है, समझ गए। तो ये चीजें हैं। डिसयूरिया मतलब मूत्र त्याग करने में कठिनाई होना, ये भी बात पता होगी आपको। चलिए, तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा? एन्यूरिया होगा, सी ऑप्शन राइट होगा। ओके, कहता है कि रक्त में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति क्या कहा जाता है। ये सब प्रश्न हम पढ़ा चुके हैं। तो रक्त में ऑक्सीजन का कमी हम बार बार पढ़ाए हैं कि जैसे ही रक्त में ऑक्सीजन का कमी पूछेगा तो एनोक्सेमिया होगा। एनोक्सेमिया कौन सा है? डी ऑप्शन है, एनोक्सेमिया होगा राइट आंसर। अगर यहीं पे रहता कि ऊतक में, ऊतक में ऑक्सीजन का कमी होना, टिश्यू में ऑक्सीजन का कमी होना, तो यहाँ पे साइनोसिस हो जाता है, समझ गए। एनोरेक्सिया भूख में कमी होता है, समझ गए। तो ये चीजें आप लोगों को समझना है। ओके, चलिए, inflammation of gum is called, मसूड़ों की सूजन को क्या कहा जाता है? तो आपको ये भी पता है, ये भी पढ़ा चुके हैं। मसूड़ों में जो सूजन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? जिंजीवाइटिस कहते हैं। ऑप्शन बी राइट होगा। ओके, स्टोमेटाइटिस होता है, मुंह का इन्फ्लामेशन होता है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, तो ओटाइटिस क्या होता है? कान का संक्रमण। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, सब के सब पढ़ा चुके हैं। यह 5 नंबर आपको बहुत ही आसान था। इंसोमेनिया मीन्स मतलब अनिद्रा का क्या अर्थ होता है? तो अनिद्रा का जाहिर सी बात है मतलब नींद ना आना, समझ गए। तो देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है, चलने में असमर्थता गलत, सुनने में गलत, खाने में गलत, राइट आंसर ऑप्शन डी सोने में असमर्थता। तो यह 5 नंबर बिल्कुल आसान था अगर जो लोग पढ़े होंगे अच्छे से, ये सब के सब हम पढ़ा चुके हैं। ओके, तो जो लोग क्लास कर रहे थे पहले से उनको पता है, जो लोग नहीं कर रहे थे उनको तो नहीं पता होगा, समझ गए। चलिए।
अब यहाँ पे नेक्स्ट है, दूसरा है, कहता है ट्रू फॉल्स को बताइए। कहता है त्वचा का नीला रंग फीका पड़ना साइनोसिस के रूप में जाना जाता है, बिल्कुल सही। जब से ही आपके बॉडी के टिश्यू में ऑक्सीजन का कमी होता है, आपका बॉडी नीला पड़ने लगता है, जिसे साइनोसिस के रूप में हम लोग जानते हैं, तो ये सही होगा। ओके, कहता है रेक्टल परीक्षण में ओटोस्कोप का उपयोग किया जाता है। तो अब आप लोग को पता है, मैं बार बार ये पढ़ाया था कि रेक्टल के एग्जामिनेशन में प्रोटोस्कोप का उपयोग किया जाता है, नोट फॉर ओटोस्कोप। ओटोस्कोप जो होता है यह कान के लिए होता है, तो यह हो जाएगा हमारा दूसरा नंबर का गलत। ओके, दूसरा गलत हो जाएगा। तीसरा है हृदय गति में कमी को टेकीकार्डिया के रूप में जानते हैं, यह भी गलत हो जाएगा। हम पढ़ा चुके हैं कि हृदय गति कम होना मतलब ब्रेडिकार्डिया यानी मंद हृदय गति, टेकीकार्डिया होता है तेज गति, यहाँ पे कह रहा है कि कमी, कमी नहीं होगा तेजी होगा, तो ये गलत हो जाएगा। आगे है यहाँ पे तीसरे चौथा नंबर का है, एक वयस्क का समान जो रक्तचाप होता है 120 बाई अस्सी एम एम एच जी होता है, बिल्कुल होता है, यही सही है, यानी ए सही है, उसके बाद ए सही है, बाकी बी सी गलत है, समझ गए, इसको ध्यान में रखिएगा। और दृष्टि का परीक्षण के लिए टर्निंग कांटा का उपयोग किया जाता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। टर्निंग फॉक का उपयोग जो है आपको कंपन ध्वनि उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, वाइब्रेशन उत्पन्न करने के लिए, ना कि आंखों के जांच के लिए, समझ गए, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो दो सही है, तीन गलत है, समझ लीजिए। पांच नंबर आपको बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा, इस चीज को ध्यान में रखना है। ओके, अब एक और प्रश्न है, पांच नंबर फिलअप है, कहता है कि डैश सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक दबाव के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है। मतलब जो सिस्टोलिक और जो डायसिस्टोलिक होता है इसके बीच का जो अंतर होता है उसको क्या बोलते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, ये भी हम पढ़ा चुके हैं आप लोगों को।
तो आपको पता है कि ये भी जो पहला प्रश्न है ये हम पढ़ा चुके हैं फिलअप का।
कि सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक मतलब ऊपर वाला सिस्टोलिक नीचे वाला डायसिस्टोलिक, और इन दोनों के बीच का जो अंतर होता है उसे पल्स प्रेशर नाड़ी दाब बोलते हैं, समझ गए। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हिंदी में अगर लिखते हैं तो पल्स प्रेशर, सॉरी इंग्लिश में पल्स प्रेशर और हिंदी में नाड़ी दाब, ये सही है पहला। ओके, दूसरा है ऑक्सीजन का सिलेंडर का रंग कैसा होता है, कितना बार पढ़ा चुके हैं, ब्लैक होता है, समझ गए। चलिए तीसरा है फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के सूत्र, अभी अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ाए हैं कि फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलना है। तो सबसे पहले हमें सेल्सियस का पता है कि कितना होता है, एफ माइनस बत्तीस और बट्टा में नौ और इंटू में फाइव होता है, इतना ही होता है। अब जिसको अगर <coughs> जिसको अगर ये फार्मूला याद होगा आसानी से वो जो है तिरछा गुना करके फ़ारेनहाइट का निकाल लेगा, फ़ारेनहाइट का पूछ रहा है, तो ये चीजें हैं। बाकी एक फार्मूला से ही दोनों आपको निकल जाता है, जो भी पूछे फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में या सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में, समझ रहे हैं। चलिए सूत्र पूछ रहा है, सीधा सूत्र को लिख देना था। उसके बाद कहता है मूत्र में मवाद, तो अभी ऊपर बताए हैं पायूरिया। पायूरिया जो होता है वह मूत्र में दबाव को पायूरिया कहते हैं, यही राइट आंसर हो जाएगा, मूत्र में पस आना पायूरिया, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। कहता है डैश भूख न लगना डैश कहलाता है, तो लॉस ऑफ एपेटाइट को हम लोग क्या कहते हैं, एनोरेक्सिया कहते हैं, समझ गए। भूख न लगना एनोरेक्सिया होता है, ये चीज़ों को ध्यान में रखना है, समझ गए। चलिए तो ये हो गया। देखिए कहा जाए तो एक आध प्रश्न हटा दिया जाए तो तेरह नंबर एकदम बनने वाला है। ऐसे तो बनने वाला फिफ्टी है, हम पूरा फिफ्टी पढ़ाए हैं, लेकिन तेरह आपको बनना चाहिए। तेरह से अगर कम बनाते हैं तो फिर आपका पढ़ाई कमजोर है, उतना जो है दम नहीं था ऑब्जेक्टिव में। पंद्रह में पंद्रह आपको आना चाहिए, समझ गए। टोटल हम पढ़ा रखे हैं, जो लोग चैनल को हमें फॉलो करते हैं शुरू से उनको पता है कि मैं कितना ज़्यादा मेहनत करके आप लोगों को सारा के सारा पढ़ा दिया हूँ। अब चलिए चलते हैं सब्जेक्टिव की तरफ। आपके सामने में सब्जेक्टिव प्रश्न है, देखिए कहता है एक नर्स की भूमिका और जिम्मेदारी बताएं। नर्स का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या हम नहीं पढ़ाए हैं कि नर्स के क्या क्या जिम्मेदारी, क्या क्या भूमिका है, नहीं पढ़ाए, बिल्कुल पढ़ाए हैं। पाँच नंबर ये भी बड़ी आसान है। एक नर्स की भूमिका और जिम्मेदारी, देखिए यहाँ पे इंग्लिश जो है आपका रिपीट कर दिया है, हिंदी रिपीट कर दिया है ऊपर वाले का। इंग्लिश देखिए, फंक्शन ऑफ हॉस्पिटल, हॉस्पिटल के कामों को लिखना था। क्या हॉस्पिटल के काम आप नहीं लिख सकते हैं कि हॉस्पिटल में क्या क्या होता है, क्या क्या काम होता है? बिल्कुल आसानी से लिख सकते थे, एक पेज में लिख सकते हैं आप, और हम पढ़ा भी दिए हैं, तो ये भी आपका बड़ी आसान है, समझ रहे हैं चीज़ों को। तो दोनों आपका पाँच पाँच दस नंबर हो गया, चार लिखना ही है, छः में चार ही लिखना है, दो हो गया। अब कहता है आरामदायक उपकरण के बारे में लिखें। क्या उप, आरामदायक उपकरण के बारे में हम नहीं पढ़ाए हैं? बैक रेस्ट पढ़ाए कि नहीं, कार्डियक रेस्ट पढ़ाए कि नहीं पढ़ाए हैं? बहुत सारे चीज़, जितने भी आराम के पोजीशन के जो भी उपकरण है, एयर क्यूशन, ये सब के सब हम पढ़ा दिए हैं। सैंड बॉक्स, ब्लैक बॉक्स, ये सब चीज़ पढ़ा दिए हैं, बस आपको लिखना था यहाँ पे। तो तीन ये भी प्रश्न हो गया। अब कहता है मुंह धोने का स्वास्थ्य शिक्षा दीजिए, मतलब किसी को अगर मुंह धोना है, उसके मुंह की स्वच्छता करना है, तो उसको आप क्या-क्या सलाह देंगे, क्या-क्या स्वास्थ्य शिक्षा देंगे ताकि वो अपने मुंह को धोकर साफ कर कर रखे, तो आप आराम से लिख सकते हैं। अगर ये छोड़ दीजिए तो स्वास्थ्य में व्यायाम का क्या महत्व है, आपके जीवन में, आपके स्वास्थ्य हेल्थ में एक एक्सरसाइज का क्या इंपॉर्टेंस है, आराम से आप इसको भी लिख सकते हैं, समझ गए। बुनियादी मानवीय आवश्यकताओं के लिखे, बेसिक ह्यूमन नीड्स के बारे में लिखना था। तो ये तीनों आपको जनरल लाइफ से रिलेटेड प्रश्न था। अब इसमें से कोई एक हमको लिखना था, तीन ऊपर लिख दिए तो कोई एक इसमें से लिख देना था, तो यानी हम टोटल के टोटल आपको पढ़ा दिए हैं, समझ गए। बीस नंबर आपका यहाँ पे मिल जाता, चार प्रश्न के जवाब देना था। अब यहाँ भी छः में से मात्र चार का ही जवाब देना है, दस नंबर का एक प्रश्न है, समझ रहे हैं, चालीस नंबर का है, लॉन्ग क्वेश्चन है। अब बताइए, एनीमा हम आपको नहीं पढ़ाए हैं, इसका प्रकार, उद्देश्य, साबुन पानी एनीमा क्या हम नहीं पढ़ाए? बिल्कुल, एनीमा भी हम पढ़ा दिए हैं, दस नंबर।
उसके बाद है एक देख लीजिए यहाँ पे डिक्यूबेटस अल्सर, जिसको बिस्तरी दाब कहते हैं, बिस्तरी घाव, ये भी पढ़ा दिए हैं, दस नंबर आराम से मिल जाएगा आपको, समझ गए। उसके बाद कहता है फ़र्स्ट एड, फ़र्स्ट एड का जो है बारे में लिखना था महत्व, और फ़र्स्ट एड का जो है आपको प्रिंसिपल भी लिखना था। तो इस हिसाब से आपको कितना जबरदस्त प्रश्न पूछा गया है, दस नंबर ये भी, यानी तीन प्रश्न दे दिए जवाब। अब दो में से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए एक दो, समझ गए, और एक पीपीई। पीपीई होता है, जैसे आप लोगों को पता है पीपीई किट होता है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है, जिसमें आँख हो गया, कान हो गया, हाथ हो गया, पैर हो गया, सिर हो गया, ये सब ढकने के एक इक्विपमेंट आता है, जो हेल्थ केयर वर्कर को एक किट अपने पास रखना पड़ता है, उसी को पर्सनल प्रोटेक्टिव किट कहते हैं। जिसमें आप लोग देखते होइएगा कोरोना के समय ये पीपीई किट बहुत ज़्यादा चर्चा में था। उस समय लोग इसका बहुत इस्तेमाल, खासकर हेल्थ वर्कर बहुत करते थे, अपने शरीर के हर एक अंगों को ढकने के लिए, बचाने के लिए इन्फेक्शन से, समझ गए। तो यही पीपीई किट होता है, जिसमें आंखों से बचाने के लिए हम लोग गोगल्स का इस्तेमाल करते हैं, समझ गए। शूज पहनते हैं पैरों को बचाने के लिए, हाथ में, हाथ को बचाने के लिए दस्ताना लगाते हैं, गाउन पहनते हैं बॉडी को बचाने के लिए। तो ये सब पीपीई किट है जो शरीर के अलग-अलग अंगों को आपको प्रोटेक्ट करता है, सुरक्षा करता है इन्फेक्शन से, समझ गए, वही पीपीई किट होता है। ये प्रश्न थोड़ा आपको अलग प्रकार से ही पूछ दिया गया है, नॉर्मली पूछता नहीं है, समझ रहे हैं। चलिए यहाँ पे आगे देखते हैं, बाकी हम कोई दिक्कत नहीं, हमको तो चारे बताना ही है जब आप छः में। हाइपर पैरेक्सिया, क्या हम हाइपर पैरेक्सिया नहीं पढ़ाए हैं? जब हम फीवर के टाइप्स पढ़ा रहे थे तो हाइपर पैरेक्सिया क्या होता है? शरीर के बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ जाना हाइपर पैरेक्सिया होता है। अब एक पैरेक्सिया यानी बुखार वाला पेशेंट का नर्सिंग देखभाल आप कैसे बताएंगे, ये भी हम बता चुके हैं, तो यह भी आपको दस नंबर आसानी से मिल जाना था। बाकी फिजिकल एग्जामिनेशन भी पढ़ाए हैं, पांच स्टेप में कैसे करना है और इसमें नर्स की क्या भूमिका होती है फिजिकल एग्जामिनेशन करने में, ये भी चीज़ों को हमको लिखना था। तो इस हिसाब से हम इस छः में से कोई भी चार अगर आप लिखते ना तो हम पढ़ा दिए थे, जो चार आप चाहते लिखने का आराम से आप लिख सकते थे। बाकी जो मेरे स्टूडेंट है पता है दिसंबर तक आपका जो है किसी भी स्टेट से आप पढ़ रहे हैं, अगर आप दिसंबर तक हमारा क्लास अगर आप कर लेते हैं तो आपको एक भी प्रश्न आपको बाहर से नहीं पूछे जाएंगे, समझ गए। 2022 से 23 सेशन के लिए हमारा दिसंबर तक जो है मेन क्लास चलेगा, उसके बाद फरवरी तक हम लोग रिवीजन करेंगे और फिर हम लोग तब चलेंगे 2023 से 24 के सिलेबस की तरफ, समझ गए। रिवीजन भी जरूरी है, जो लोग नए आए हैं उनको रिवीजन भी हो जाएगा। बाकी हम दिसंबर तक फुली कोर्स अभी समाप्त कर देंगे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का। तो आप लोग देख रहे हैं आपके सामने में है, टोटल अभी नहीं कंप्लीट किए हैं, फिर भी उसी के अंदर से क्वेश्चन आ रहे हैं जो हम पढ़ा दिए हैं अभी तक। बाकी कंप्लीट कर देंगे तो सब इसी के अंदर से आपको किसी भी स्टेट में एग्जाम दीजिएगा, टोटल के टोटल प्रश्न आएगा। यही चीज़ें हैं, मैं आपको बता दिया। अपना ख्याल रखिए और बताइए कि क्या यूजफुल लगता है चैनल या नहीं लगता।